Subscribe कीजिए Developers Technologies चैनल को और बेल आइकन को भी दबाइए कंप्यूटर प्रोफेशनल लेक्चर्स के लिए।
Hello to all of you. आज हम आपको ये बताएंगे कि एक्सेल में डे बुक कैसे मेंटेन कर सकते हैं। डे बुक का मतलब ये है कि एक दिन में हमारे पास कितना पैसा आया और हमने कितना पैसा किसी को दिया, यानी रिसीव कितना किया और उसकी पेमेंट कितनी करी, और हमारे पास नेट बैलेंस यानी अंत में कितना बचा। अगर हम एक दिन की बात करें, एक महीने में तीस दिन है उसकी बात करें, या टोटल महीने के लास्ट में हमारे पास कैश इन हैंड कितना बचा, तो ये शीट आपका सब काम ऑटोमेटिक कर देगी, ये सारा काम वो ऑटोमेटिक कर देगी। तो आज हम आपको सिखाएंगे कि डे बुक कैसे मेंटेन करते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम आपको ये सिखाएं कि डे बुक मेंटेन करना का तरीका ये है, हम आपको सबसे पहले ये सिखाना चाहते हैं कि डे बुक जो हमने बनाई है उसमें क्या क्या चीजें हैं और वो किस तरीके से काम कर रही है। तो चलिए सबसे पहले हम उसको समझें। हमने एक एक्सेल की शीट तैयार करी है जिसमें हमने सबसे पहले डे बुक हेडिंग दी है और इसमें टोटल तीन सेक्शन बनाए हैं। एक है रिसिप्ट का सेक्शन, एक है पेमेंट का सेक्शन और एक है नेट बैलेंस का सेक्शन। टोटल जितनी भी पैसा हमें रिसीव होगा वो सारी एंट्रीज यहां की जाएंगी, जितनी भी हम पेमेंट्स करेंगे उनकी एंट्री यहां की जाएगी, और अगर हमारी कंपनी में लास्ट महीने का कोई ओपनिंग बैलेंस है तो वो हम यहां डालेंगे, तो लास्ट में ये बताएगा कि हमारे पास टोटल और टोटल कितना क्लोजिंग बैलेंस है, यानी कैश इन हैंड कितना है। हम आपको ये बता दें कि ये हमने एंट्रीज केवल दस दिनों के लिए करी है, दस दिन के हिसाब से करी है। अगर आप पूरे महीने के लिए करना चाहते हैं तो इसके अंदर सेल्स को और बढ़ा सकते हैं, इस सेल्स को यहाँ पे और बढ़ा सकते हैं। इकतीस दिन के लिए भी आप ये शीट सेम बना सकते हैं। जैसे हमने दस दिन के लिए बनाई है, आप सेम सेम शीट जो है वो इकतीस दिन के हिसाब से भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पे बीस हजार लिखा है। हम मई महीने की ये डे बुक मेंटेन करना आपको सिखा रहे हैं। आप इसको जून का कर दिए, जुलाई का कर दिए, यहाँ पे वो आपकी मर्जी है। जैसे मैं जून का लिख दूंगा तो जून की हो जाएगी, जुलाई का लिख दूंगा तो ये जुलाई की हो जाएगी। तो फिलहाल हमने मई लिखा हुआ है, हम मई की मेंटेन कर रहे हैं। तो अप्रैल का जो हमारा क्लोजिंग बैलेंस था वो बीस हजार था, तो वो हमने यहाँ पर एक बार लिख दिया है। जितना भी हो, हमारे केस में बीस हजार है, आपके केस में शून्य यानी जीरो भी हो सकता है और कुछ हो, वो भी और अमाउंट भी हो सकता है। जो भी अमाउंट हो वो यहाँ यहाँ लिख सकते हैं। अब हमने सैंपल के तौर पे यहाँ दिखाया है कि दो तारीख को राम ट्रेडर से पांच हजार रुपए आए, और दो तारीख को ही हमने लैंडलाइन बिल पेमेंट भी करी, चौबीस हजार रुपये हमारा टोटल बनना। आप देखो बीस प्लस पांच पच्चीस और एक गया चौबीस हजार बच गया। यानी हर दिन में लास्ट में ये क्लोजिंग अमाउंट बता रहा है कि हमारे पास कितना अब पैसा शेष है। तीन तारीख को तीन हजार रुपए हमने रिसीव किए तो चौबीस प्लस तीन कितना हो गया, सत्ताईस हो गया। उसमें से सात सौ बीस रुपए घट गए तो छब्बीस two six eight two eight zero ये अमाउंट हमारे पास क्लोजिंग बैलेंस के रूप में बच गया। इसी तरीके से हमने एंट्री करी। कई जगह इसलिए छोड़ा है कि पैसा रिसीव हुआ है लेकिन हमने कोई पेमेंट नहीं करी है, तो हमने उसको वहां पे एम्प्टी दिखा दिया है। तो आपकी मर्जी है, आप वहां पे दिखाना चाहें दिखा दीजिए। अच्छा हिसाब किताब रहेगा कि भाई दो तारीख की दो तारीख के अंदर आ रही है, सात की सात के अंदर आ रही है, तो खाली का मतलब है छह तारीख में हमने कोई भी पेमेंट नहीं करी थी, तो उससे ये भी रिफ्लेक्ट हो जाएगा। नेट बैलेंस जो है लास्ट में जो दिख रहा है, ये हमें दिख रहा है कि हमने दस तारीख तक हमारा क्लोजिंग बैलेंस इतना था, जैसे हर दिन का दिख रहा है। हमने दस दिन के हिसाब से बनाई है इसलिए इसको यहाँ पे बोल्ड किया हुआ है। अगर आपको इकतीस के लिए बनानी है तो आप लास्ट में उसको भी सेल को बोल्ड कर सकते हैं। टोटल पैसा कितना रिसीव हुआ उन सबका टोटल यहाँ है, टोटल पेमेंट कितनी हुई उसका हिसाब यहाँ आ रहा है। अगर आप देखें, मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ, इक्वल टू टोटल पैसा इतना रिसीव हुआ और उसमें से हमने इतने की पेमेंट कर दी, ठीक है, यानी इतना बचना चाहिए, लेकिन हमारा तो इतना आ रहा है भाई, ओपनिंग बैलेंस भी तो था। तो ये जो अमाउंट है इसके साथ अगर मैं ओपनिंग बैलेंस भी ऐड कर दूं तो देखिए बिल्कुल एग्जैक्ट चीज आ रही है। इसका मतलब हमारी डे बुक फर्स्ट क्लास काम कर रही है। अब हम आपको ये सिखाएंगे कि ये कैसे मेंटेन की जाएगी। उसके लिए नेचुरल है, हमें जो लिखा हुआ है जहां जहां एंट्री है उसको खाली कर देते हैं ताकि आपको समझाने में और समझने में हमें आसानी हो जाए। तो ये सारा हमने यहाँ पे हटा दिया। ये देखिए, ये देखिए आपके लिए हमने ये सारी शीट हटा दी, खाली हो गई। तो सबसे पहले इस तरीके का स्ट्रक्चर आप बना लीजिए। हमने ये एक से लेके दस के लिए बनाया है। आप सबसे पहले यहाँ पे और सेल ऐड करके इसको इकतीस तक का बना लीजिएगा, क्योंकि आपको तो महीने की मेंटेन करनी है और हमें आपको समझाना है तो हमने आपको दस दिन के हिसाब से समझाया है। तो इसको करेंगे कैसे? सबसे पहले हम रिसिप्ट के सेल में वन डाल रहे हैं और इसको कंट्रोल दबा के ड्रैग कर रहे हैं। मैं दस तक खींच रहा हूं, आप इकतीस तक खींचेंगे, ठीक है, तो आपकी एक महीने की पूरे की बनेगी। इसके बाद इसको थोड़ा सेंटर लाइन करने का मन है तो वो कर लीजिए। ऐसे ही यहाँ पर सीरियल नंबर डालिए वन और इसको भी कंट्रोल दबा के ड्रैग कर लीजिए, ठीक है, और इसको भी हमने सेंटर लाइन कर लिया है। अब यहां पर आपका कोई ओपनिंग बैलेंस जो है लास्ट महीने का हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन अगर है तो हमें उसको यूज करना है। अब नेट बैलेंस कैसे निकलेगा, तो उसके लिए हम यहाँ फार्मूला लगाते हैं, इक्वल टू, ध्यान दीजिएगा, इक्वल टू जो हमें पैसा रिसीव हुआ प्लस जितना हमारा ओपनिंग बैलेंस है माइनस जितनी हमने पेमेंट करी, एंटर। अब ये फार्मूला मैंने सिलेक्ट किया और कंट्रोल डी दबा के डिलीट कर दिया, सब जगह जीरो आ रहा है। हम भी खुश हैं कि भाई सब काम ठीक चल रहा है। अभी अभी इसमें एक कमी है, वो हम आपको बताएंगे कि क्या कमी है, ठीक है। तो ध्यान से समझिएगा और वीडियो को क्रम अनुसार देखिए, कोई चीज बीच में छोड़ेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा। अब देखिए, आपको पहली एंट्री दिखाते हैं। मान लीजिए कि दस हजार रुपए हमारा जो लास्ट मंथ है उसका क्लोजिंग बैलेंस था, तो वो इस महीने का ओपनिंग बैलेंस बन गया। तो देखिए दस लिखते ही हर जगह दस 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 आ गया, ठीक है। लेकिन हम यही चीज नहीं चाहते, हम ये चाहते हैं कि भाई अगर यहाँ पे किसी भी तरीके की रिसिप्ट की एंट्री नहीं हुई यहां पर इस किसी भी दिन में, या पेमेंट की नहीं हुई, तो वहां पर जीरो आना चाहिए। तो ये एंट्री अमाउंट क्यों आ रहे हैं, ये नहीं आने चाहिए। तो इसके लिए इसी फार्मूले को हम एडिट करेंगे और यहाँ इफ लगाएंगे और एक फंक्शन यूज करेंगे एंड फंक्शन, क्योंकि अगर इसमें और इसमें किसी एक में भी या दोनों में जीरो है तो यहां पर जीरो आना चाहिए, ठीक है। दोनों में ध्यान रखिएगा, अगर यहां भी जीरो है यहां भी जीरो है तो फाइनल भी जीरो ही आना चाहिए। तो हमने एंड फंक्शन लगाया, रिसिप्ट का वाला अमाउंट सेलेक्ट किया और यहाँ पे चेक लगाया, अगर यहाँ पे रिसिप्ट का अमाउंट जीरो है कॉमा, इसी तरीके से अगर पेमेंट सेलेक्ट किया और पेमेंट का अमाउंट जीरो है, अगर रिसिप्ट का अमाउंट भी जीरो है और पेमेंट का अमाउंट भी जीरो है तो फाइनल आंसर जो नेट बैलेंस के कॉलम में नजर आना चाहिए जीरो आना चाहिए, नहीं तो जो फार्मूला था वो आना चाहिए। एंटर मारा, क्योंकि हमने ब्रैकेट बंद नहीं किया, चिंता की कोई बात नहीं, उसी का है। एंटर मारिए, अपने आप ऑटो क्लोज कर देगा। अब मैंने इसको ड्रैग कर दिया, अब आप देखो कि यहाँ जीरो ही आ रहा है, पहले की तरह नहीं आ रहा। यहां पर मैं महीना डाल देता हूं कि मैं कौन से महीने का मेंटेन कर रहा हूं। Let us से मैं मई महीने का मेंटेन कर रहा हूं। अगर आपको यहाँ पे ईयर भी डालना है तो ईयर भी डाल सकते हो, दो हज़ार बीस का कर रहे हैं दो हज़ार बीस डाल दीजिए। अगर आप दो हज़ार इक्कीस में है इक्कीस डाल दीजिए, बाईस है तो बाईस डाल दीजिए, तेईस है तो तेईस, ईयर भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पर अब हम आपको थोड़ा फार्मूला चला के दिखाते हैं कि ये कैसे काम चल कर रहा है, और उससे पहले यहाँ पे भी इन दोनों का सम भी निकाल लेते हैं। तो चलिए लग, लगे हाँ, जब फार्मूले सारे पहले हमने लगाई रहे हैं तो इसको भी निकाल लें। इक्वल टू सम किया, ब्रैकेट डाला और हमने जितने भी अमाउंट कॉलम में वैल्यू थी सबका सम कर लिया। इसी तरीके से इक्वल टू सम लगा के जितने भी पेमेंट्स हैं उन सबको भी सिलेक्ट करके उन सबका भी लास्ट में सम कर लिया। अभी सब जीरो आ रहा है, केवल ओपनिंग बैलेंस नजर आ रहा है दस हजार रुपए। अब देखिए दो मई में दो हज़ार बीस को हमारे को पैसा आया राम ट्रेडर से, कितना पैसा आया जी, लेटर से इसने हमें पेमेंट करी पंद्रह हजार रुपए की। जैसे ही हमने पंद्रह हजार डाला तो आप देखो कि रिसिप्ट के कॉलम में टोटल रिसीव आ रही है पंद्रह हजार रुपए, और ओपनिंग बैलेंस को ध्यान में रखते हुए हमारा पहले दिन का जो क्लोजिंग बैलेंस आ रहा है वो आ रहा है पच्चीस हजार रुपए, यानी दस हजार प्लस पंद्रह हजार तो पच्चीस, बिल्कुल फर्स्ट क्लास सही काम कर रहा है, क्योंकि अभी हमने कोई पेमेंट ही नहीं करी है। अब पहले तारीख में मान लो दो तारीख में हमें पेमेंट भी करनी पड़ी, कोई बिल आ गया दो मई दो हजार बीस को, लेटर से इलेक्ट्रिसिटी का बिजली का बिल आया है। आप चाहें तो यहाँ पे इस सेल को बड़ा करके मीटर नंबर भी डाल सकते हैं अगर डालना है। अगर आप एक ही मीटर है तो वो डालने की जरूरत नहीं है, आपकी मर्जी है, आप इसको बड़ा करके जो चाहे और भी लिख सकते हैं। लेटर से मैं इसको थोड़ा सा आपको बड़ा करके दिखा देता हूँ, डाल दिया, और यहाँ पे मैंने डाल दिया मीटर नंबर, अगर आप दो चार मीटर है ये तो मीटर नंबर हमने डाल दिया। अब यहाँ पर आप डाल सकते हैं कि कितने का बिल आपको आया और कितने की पेमेंट आपने करी है। लेटर से आपने पेमेंट करी है, बिल था आपका बारह सौ रुपए का और आपने बारह सौ रुपए की पेमेंट करी, तो देखो दस हजार रुपये हमारा ओपनिंग था, पंद्रह हजार रुपये हमारे पास पार्टी से आए, उसमें से बारह सौ रुपये की पेमेंट कर दी, तो पच्चीस हजार था ना हमारा टोटल, कितना था पच्चीस हजार माइनस बारह सौ रुपये की पेमेंट करी, तो बिल्कुल सही है तेईस आठ सौ हमारा क्लोजिंग बैलेंस बन गया। अब मान लो दो तारीख को ही मई में ही आ, हमारे पास और पैसा आया श्याम लिमिटेड से, और ये पैसा है पांच हजार रुपए का, और इसके अलावा कोई और खर्चा नहीं हुआ और अभी कोई हमने पेमेंट नहीं करी, तो हमने इसको खाली छोड़ दिया। तो टोटल देखो क्लोजिंग कितना आया अट्ठाईस हजार आठ सौ, बिल्कुल सही चल रहा है। अब मान लो चार तारीख को हमें पेमेंट करनी पड़ रही है, सैलरी देनी पड़ रही है अपने एम्प्लॉय को, तो सैलरी टू मनोज, मनोज को हम सैलरी दे रहे हैं लेटर से आठ हजार रुपए की। तो जैसे ही आठ हजार हमने दिए तो हमारा नेट बैलेंस देखो ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो गया है बीस आठ सौ। इसी तरीके से मान लो चार तारीख को ही चार मई दो हजार बीस को हम लोगों को टेलीफोन का बिल भी देना पड़ा है, टेलीफोन का बिल, टेलीफोन बिल यहां लिख दिया, और कितने की पेमेंट करी लेटर से चार हजार रुपए की। तो देखो बिल्कुल सही परफेक्ट चल रही है, और हर टाइम हर स्टेज पर हमारे पास क्लोजिंग बैलेंस ऑटोमेटिकली कैलकुलेट हो रहा है, हमें करने की जरूरत नहीं पड़ रही। अब मान लो थोड़ा और इसको खोलते हैं शीट को, आठ पांच मई को ही, पांच मई, ये दो पेमेंट, चलो दो पेमेंट करने के बाद एक थोड़ी एंट्री इसमें भी दिखा देते हैं कि भाई चार मई को ही हमारे को पेमेंट आ गई। खर्चा तो हो गया था भाई, लेकिन साथ में पैसा भी आया है एक से, और उसका नाम है सोनिया एंड सन से। कितना पैसा आया है, लेटर से हमें आया है बयालीस सौ रुपये आया है, फोर्टी टू हंड्रेड। जैसे बयालीस सौ रुपये आया तो देखो अपने आप फिगर आउट चेंज हो गई ना, इक्कीस हजार हो गई, बिल्कुल परफेक्ट शीट चल रही है। अब पांच तारीख में बीस को मुकुल लिमिटेड से हमें पैसा आया और लेटर से पांच हजार रुपये आया, तो कितना क्लोजिंग आना चाहिए, छब्बीस हजार। तो देखो छब्बीस हजार ही आ रहा है। सेम पांच तारीख को लेटर से हमने स्टेशनरी का कुछ आ, खरीद लिया, कुछ चीज परचेज करी है, लेटर से स्टेपलर परचेज करा है, स्टेपलर परचेज किया है और उसकी पेमेंट हमने करी है, मान लो हमने यहाँ लिख भी दिया है कि हमने क्वांटिटी खरीदी है चार और हमने इसकी पेमेंट हजार रुपए करी, तो कितना बनना चाहिए, पच्चीस। तो देखो पच्चीस। इस तरीके से आप इस बुक को मेंटेन कर सकते हैं। अब इसके अंदर दो तीन चीजें और भी हैं। ये जो फार्मूला हमने इतनी मेहनत से लगाया है, यहां लगाया या यहां लगाया, कोई भी एक्सीडेंटली हमारे फार्मूले को डिलीट कर सकता है। हम चाहते हैं कि वो डिलीट ना कर पाए, तो हमें जहां जहां फार्मूला लगाया उस शीट को लॉक करना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, पहले कंट्रोल ए दबाइए, राइट क्लिक कीजिए, फॉर्मेट सेल पे जाइए। फॉर्मेट सेल में यहाँ पे आपको ऑप्शन आएगा प्रोटेक्शन। ये जो लॉक का साइन आ रहा है आप इसको हटा दो, हटा दिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रीन मार्क रिप्रेजेंट कर रहे हैं वहां जहां फार्मूला ने लगाया हुआ है। तो आप उसको सिलेक्ट करो, क्योंकि एक सेल यहाँ एक सेल है, उनको भी सिलेक्ट करना है, तो कंट्रोल दबा लो कीबोर्ड पे, कंट्रोल कंट्रोल दबा के यहाँ क्लिक करो और कंट्रोल दबा के वहां भी क्लिक करो। अब जो सेल आपने सिलेक्ट किए हैं उन्हीं पे राइट क्लिक करके फॉर्मेट सेल पे जाओ। आ गए। प्रोटेक्शन के अंदर जो लॉक साइन आपने हटाया था आप टिक करके ओके कर दो। ध्यान, रुको रुको रुको, अभी काम पूरा नहीं हुआ। अब आप कहाँ जाओगे, रिव्यू में। रिव्यू में प्रोटेक्ट शीट का ऑप्शन आएगा, यहां पर आप पासवर्ड डालो। मैंने ए डाल दिया स्मॉल में, फार्मूला वही डालना है जो आपको कल को ध्यान रहे, कल को आपको चेंजेस करने हो तो आपके लिए आसानी हो। तो अगर मैं अब यहाँ पे कुछ भी एक्सीडेंटली भी कोई भी जिसको शीट पे काम करने के लिए दे रहा हूँ कुछ भी लिखेगा तो देखो उसको एडिट भी नहीं कर पाएगा। कितना परफेक्ट काम हो गया। ठीक है, आप ये देखो कितना बढ़िया चल रहा है, फर्स्ट क्लास चल रहा है। ये देखो यहाँ पे भी नहीं हो रहा। अच्छा ये देखो यहाँ पे जो ओपनिंग बैलेंस था हमने वो डाला था, उस पर फॉर्मूला नहीं लगाया क्योंकि भाई ओपनिंग बैलेंस हमें चेंज करना पड़ सकता है। मान लो आपको ओपनिंग बैलेंस था ही नहीं, आ, अगले महीने, मान लो ये शीट अगले महीने के लिए मेंटेन कर रहे हैं समझाने के लिए आपको, हमने आपको ओपनिंग बैलेंस रख के समझा दी है, बिल्कुल परफेक्ट फाइन कर रही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम आपको कह रहे हैं कि मान लो जून के महीने की मेंटेन कर रहे हो आप अब लेटर से, और उसमें आपका ओपनिंग बैलेंस या जुलाई का कर रहे हो, या कोई कर रहा है आज से कल से शुरू कर रहा है, लेकिन उसका तो भाई ओपनिंग बैलेंस नहीं है तो वो शून्य कर दो, तो कोई दिक्कत नहीं है। शीट अभी भी परफेक्ट ही चल रही है। पंद्रह हजार रुपए देखो बैलेंस दिखा रहा है, कैसे देखो कैलकुलेट करा, टोटल पैसा इतना आया, उसमें से हमने इतनी पेमेंट कर दी तो पंद्रह हजार ही आना चाहिए, पंद्रह हजार ही आ रहा है। इतना परफेक्ट शीट बनाई है, इतनी अच्छी शीट बनाई है। लाइक जरूर करना, अगर कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके भी बताना हमें वीडियो के लास्ट में कि आपको क्या प्रॉब्लम आई है, और आपको शीट अगर अच्छी लगी है तो कम से कम इसको थम्स अप देना ना भूले, और जो भी जरूरतमंद लोग हैं जो इस शीट से और फायदा उठा सकते हैं उनके साथ जरूर शेयर करें। मैं सबके साथ शेयर करने के लिए नहीं कह रहा, लेकिन जो लोग एक्सेल में एडवांस करना चाहते हैं और एक्सेल का day to day practical life में फायदा उठाना चाहते हैं उनके साथ जरूर शेयर कीजिए, ताकि उनका कम से कम काम अच्छा हो और उनको नॉलेज आए कि कैसे काम करना है। तो गॉड ब्लेस you, मिलते हैं आपसे जल्दी ही एक्सेल के नए ट्यूटोरियल में। God bless you all.